आज हम लोग पढ़ेंगे karachiadhiveshan. तो जैसे कि आप लोग को पता ही है कि Modern History exam के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उनके जितने भी टॉपिक्स हैं उनकी सीरीज़ हम लोग पढ़ रहे हैं। तो आज हम लोग का टॉपिक हो जाएगा karachiadhiveshan 1931। karachiadhiveshan क्यों हुआ था तो वो देखेंगे। Gandhi-Irwin समझौते को मंजूरी देने के लिए karachiadhiveshan कराया गया था। तो karachiadhiveshan से जो हुआ था उसका जो अध्यक्ष बने थे वो थे सरदार वल्लभ भाई पत-, पटेल। इनकी अध्यक्षता में karachiadhiveshan हुआ था। अब इसकी डेट देख लेते हैं, 26 से 31 मार्च, ठीक है, 26 से 31 मार्च ये हो गई डेट, मंथ और ईयर था 1931, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, 26 से 31 मार्च इसकी डेट थी और ईयर हो जाएगा 1931 में karachiadhiveshan हुआ था। फिर इसके बाद आगे देखेंगे, पहली बार कांग्रेस ने मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों संबंध प्रस्ताव पारित करा था। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों को कांग-, कांग्रेस ने कब प्रस्ताव, मतलब पहली बार कब, अ, पारित किया था, तो याद रखिएगा karachiadhiveshan में पारित करा था। फिर इसके बाद इसी अधिवेशन में कुछ लोगों के विरोध करने पर गांधी जी ने कहा था गांधी मर सकता है गांधीवाद नहीं। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, तो ये भी याद कर लीजिएगा कि गांधी मर सकता है गांधीवाद नहीं, ये किस अधिवेशन में बोला गया था? ये karachiadhiveshan 1931 में बोला गया था। और किसने बोला था? गांधी, गांधी जी ने बोला था। कुछ लोगों ने विरोध करने पर गांधी जी ने ये बोला था गांधी मर सकता है गांधीवाद नहीं। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है karachiadhiveshan क्यों हुआ था? Gandhi-Irwin समझौते को मंजूरी देने के लिए karachiadhiveshan हुआ था। इसकी अध्यक्षता किसने करी थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने करी थी। डेट क्या थी? 26 से 31 मार्च 1931 इसकी डेट थी, ठीक है। और पहली बार क्या क-, क-, मतलब कि पहली बार कांग्रेस ने मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों संबंध प्रस्ताव पारित करा, तो ये भी याद रखिएगा। और इसी में गांधी मर सकता है गांधीवाद नहीं, ये भी गांधी जी ने बोला था, ठीक है। इस अधिवेशन में यह पहला अवसर था जब पूर्ण स्वराज, ये याद रखिएगा, पूर्ण स्वराज को कांग्रेस द्वारा परिभाषित किया गया था, ठीक है। तो इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज को कांग्रेस द्वारा परिभाषित किया था। फिर इसके बाद इ-, इसी अधिवेशन में पारित मूल अधिकारों तथा आर्थिक, मूल अधिकारों तथा आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प पंडित जवाहरलाल नेहरू ने प्र-, प्रारूपित किया था तथा एम एन रॉय। तो ये याद रखिएगा किसने प-, प्रारूपित किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने प्रारूपित किया था और एम एन रॉय ने इसमें सहयोग की भूमिका निभाई थी। अब इसके बाद ये कथन सबसे इम्पोर्टेंट है इस टॉपिक में, karachiadhiveshan में। तो ये है सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के karachiadhiveshan में महात्मा गांधी को लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा माना था। तो ये याद रखिएगा, ये महात्मा गांधी को लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा माना था। किसने कहा था? ये सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। किस अधिवेशन में? कर, वो karachiadhiveshan में बोला था। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन आया हुआ है। अब इसके बाद देखेंगे हम लोग इसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस।
पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के karachiadhiveshan का सभापतित्व किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा डी वल्लभ भाई पटेल। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ इकतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के karachiadhiveshan के लिए जिसकी अध्यक्षता सरदार पटेल कर रहे थे, किसने मूल अधिकारों तथा आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प प्रारूपित किया था? ऑप्शन है Mahatma Gandhi, Pandit Jawaharlal Nehru, doctor Rajendra Prasad, doctor B R Ambedkar. इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, पंडित जवाहरलाल नेहरू। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रीय राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के karachiadhiveshan 1931 को महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा माना है? ऑप्शन है S C Bose, Pattabhi Sitaramayya, Sardar Vallabh Bhai Patel, Sardar Kishan Singh. Answer हो जाएगा ए ऑप्शन से एस सी बोस। और फिर इसके बाद क्वेश्चन है, भारतीय स्वाधीनता संघर्ष से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं को उस उनके सही क्रम में रखकर सही कूट चुनिए। तो ये हो जाएंगे, पहला है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन, भगत सिंह को फांसी या Gandhi-Irwin समझौता। तो ऑप्शन है one two three four, two three one four, four three two one, three four two one. इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन फोर थ्री टू वन, मतलब Gandhi-Irwin समझौता, फिर इसके बाद भगत सिंह को फांसी, फिर है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का karachiadhiveshan और फिर है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं को पढ़ें। तो पहला है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन, राजगुरु को फांसी, Gandhi-Irwin समझौता। ऑप्शन हो जाएगा three two one, one two three, two three one, one three two.
इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन थ्री टू वन, मतलब कि Gandhi-Irwin समझौता, फिर इसके बाद राजगुरु को फांसी, फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का karachiadhiveshan. नेक्स्ट है भारतीय स्वाधीनता संग्राम से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। तो पहला हो जाएगा Gandhi-Irwin समझौता, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का karachiadhiveshan, भगत सिंह की फांसी और पूना समझौता। तो ऑप्शन हो जाएगा one three four two, one two three four, four two three one, one three two four. इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन वन थ्री टू फोर, मतलब कि Gandhi-Irwin समझौता, फिर इसके बाद भगत सिंह को की फांसी, फिर है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का karachiadhiveshan, लास्ट है पूना समझौता। और।